हाई एवरिवन आज में बनाने जा रही हूं सूजी का बहुत हेल्दी और टेस्टी नाश्ता इसे बनाना बहुत असान है आप इसे हंड़ो भी कह सकते हैं या फिर वेजिटेबल हेल्दी पैनकेक भी बोल सकते हैं तो चलिए आज की मज़ेदार रेसीपी को शुरू करते हैं सबसे पहले बाउल में एक कप सूजी एक से दो पत्ते वाली प्याज बारिक कटी हुई थोड़े से मटर थोड़े सी चॉपड हुई गाजर एक से दो हरी मिर्ची बारिक कटी हुई एक से दो टमाटर बारिक कटे ह हुए 1 टेबल इस्पुन जलजीरा पाउडर 1 टेबल इस्पुन छोला मसाला 1 टेबल इस्पुन गरम मसाला पाउडर 1 टेबल इस्पुन नमक एक कप पानी आइड करके मिक्स करेंगे ये सब मिक्स हो गए हैं बैटर रेड़ी है अब इसमें एक छोटे चमज इनो आइड करके मिक्स करेंगे इनो को लास्ट में ही आइड करेंगे जिसे पैनकेक अच्चे से फूल सके अब पैन में 1 टेबल इस्पुन ओयल आइड करके गरम करेंगे ओयल गरम हो गया है अब ओयल में एक छोटी चमज राई तीन से चार कड़ी पत्ते आइड करके तड़का लेंगे राई और कड़ी पत्ते तड़क गए हैं अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके बैटर डालेंगे और अच्छे से बैटर को फेला लेंगे और पल्टे की हेल्प से इसका गोल शेप कर देंगे अब इसे 5-10 मिनट तक धक कर पका लेंगे 5-10 मिनट हो गए हैं बैटर अच्छे से पक गया है अब इसे पलट लेंगे इसमें एक छोटा कप ओयल एट करके 5-10 मिनट तक ढखकर दूसरी साइट से भी पका लेंगे 5-10 मिनट हो गए हैं दूसरी साइट से भी बैटर अच्छा से पक गया है अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे तो ये हमारा मज़िदार और हेल्दी नाश्ता रेडी हो चुका है इसे आप ठीकी हरी चटनी या फिर टमेटो केचप के साथ में भी सर्व कर सकते हैं आप ये रेसीपी को जरूर ट्राय करें ये आपको बहुत पसंद आईगी